अनन्त का फंडा के आज के एपिसोड में सबसे पहले हम डिसकस करेंगे दो ऐसे पॉइंटर्स जो बजट में आपके लिए बड़ा दोका हो चुके और यह ऐसे दोके जिसकी वाल्यू अभी तक लोगों को समझ ही नहीं आई अभी तक उन्हें समझ नहीं आया कि उन्हें कितना बड़ा लॉस होया है या उन्हें कितनी बड़ी मार पड़ी है डिटेल मैं समझ जाता हूं आपको बहुत simple language में आप समझ जायोगे सबसे पहली बड़ी मार जो अभी तक किसी की नजर में आई नहीं वो है property के ओपर देखी property में अभी तक क्या होता था suppose करते 20 साल पहले आपने कोई property purchase करी उस property को indexation की value से बढ़ाया जाता था indexation की value क्या होती है roughly आप यह माल लीजिए कि inflation की वज़े से जितनी उस property की price बढ़ गई उसे बढ़ाया जाता था suppose करते एक क्रोड की property बढ़ते बढ़ते उसकी price होगा यह देट क्रोड की जब आप बेच रहे हो जितना भी आपको profit होगा देट क्रोड की उपर से उस पर ही आपको tax लगेगा वरना जो एक से देट क्रोड के आसपास का आपका gain हुआ है उसे inflation adjust मानते हुए आपको कोई भी taxation नहीं लगेगा अब सरकार ने क्या क्या सरकार ने इका जो इंडेक्स वैली लगाते हो न एक की जगे डेर क्रोड होगा यह बड़ा confusion होता है जो आपकी property होती है वो गया तो residential property होती है और residential property में appreciation काफी कम होता है appreciation usually index value के आसपास होता है या फिर उससे हलका फुलका ही ज्यादा होता है मतलब ऐसा कोई major appreciation नहीं होता कि 10%, 12%, 15% का cg return मिल रहा है ऐसी बहुत कम residential property अभी तक हमें देखने को मिलती है और अगर मिलती भी है तो हमें मानना पड़ेगा देखो यह officially में बोल नहीं सकता पर जो books में दिखती है मैं तो उस gain की बात कर रहा हूँ over the books आप क्या करते हैं उसका कोई फरक नहीं पड़ता books में आपकी क्या gain हो रहा है वो important है books का gain usually हम देखते थे कि हमेशा आपका होता था indexation value के असपास का या फिर उससे हलका फुलका जादा तो आपको जो indexation का benefit मिलता था उसके बाद आप जो tax pay करते था वो काफी कम पड़ता था अब क्या होगा suppose करते एक क्रोड की property आपने डेट क्रोड में बेची although indexation के बाद उसकी value एक चालीस या एक पैतालीस हो रही थी पर just because अब indexation की value हट चुकी है आपको पूरे 50 लाग की gain की उपर tax pay करना पड़ेगा और ये काफी negative हो जाएगा property के investment के लिए property वालों के लिए अब होगा उल्टा क्या या तो लोग property में काम करना कम कर देंगे वरनाब जो cash में काम करते थे वो जना promote होगा उल्टा हम चाहते कि cash में काम ना हो तो हमें taxation कम करना चाहिए अब इतना भारी taxation लगा दिया जाएगा और इतना सारे dealing होगी और इतना महंगा पड़ेगा वाइट में काम करना तो लोग बोलेंगे छोड यारी वाइट में नी मैं तो cash में कर लेता हूँ which is very wrong for us, for economy, for a logical person की नहीं यार मैं वाइट की मेरी wealth नहीं करेंगा हूँ it is very wrong पर जब इतना major tax होगा तो ये एक negative हो जाता है property investors के perspective से और एक आदा घर तो हर किसी के पास होता ही है उसको जब आप बेचोगे तब आपको actual दथ पता चलेगा की हुआ क्या second point बजाता हूँ आपको जहां पर आपके साथ मार पड़िये वैसे तो आपके लिए सस्ता हो गया है gold gold में हुआ क्या है 15% का लगता था import duty अब हो गया 6% की import duty इससे सबसे पहले समझते हैं फाइदा क्या होगा अभी आप देखते होगे न कुछ लोग जाते हैं दूबई या किसी और country में वहाँ से जाके gold purchase करके लाते हैं यह सुचते भी देखो आपे gold सस्ता है अब वो gold जो सस्ते की value बहुत कम रह जाएगी because इंडिया में already अब जो import duty लग रही थी उससे 9% से reduce कर दिया है तो आपका impact खताम हो गया पर आपके उपर negative impact क्या हुआ है कल बैठे बिठाए अननेसेसरी आपके पास जो घर में gold पड़ा है इंडियन का आज के दिन सबसे major asset class है gold although हम चाते हैं कि gold में लोग invest कम करें और digital assets की तरफ जाए इसने तो gold की जगे हमने gold bond को introduce किया सरकार ने फिर सरकार regularly कहती है कि भाया gold छोड़ो आप digital asset class mutual funds, mutual fund सही है, mutual fund में SIP करो, SIP सही है यह सब promote कर रहे है ताकि gold से और FD से पैसा निकले और तोड़ा digital asset class जो एक्चुल इंडिया की growth में help करता है वहाँ पैसा जाए अब हुआ क्या, दो चीज़ी हुई, gold में सस्ता करने की वैसे सबसे पहले जो आपके पास पैसा पड़ा है gold में उसकी value unnecessary कम होगे यह 9% की अब क्या gold कोई हर साल बढ़ता है पचाफ साल बढ़ता है, नहीं बढ़ता आप ही देखोगी कि अगले 6 साल में भी gold के जो returns होंगे, आपको कुछ भी जाला नहीं मिलेंगे या expectations बहुत कम हो जाती है because 9% का dent तो पड़ी गया आप बलोगे, 9% का कैसे आभी तो dent हमें 6% के दिख रहा है भी आपको 6% का इसलिए दिख रहा है क्योंकि global market में gold बढ़ा था अपना बढ़ने की जगे टूटा पर बढ़ने वाले point को भी capture करते वे आप देखोगी तो रफली 7-8-9% का आपको impact वहाँ पर मिल गया है तो यह हुआ है सबसे पहले कि जिनके पास gold पड़ा था उनकी value बैठे बिठाए बिना कुछ करे कम हो गई Secondly, अब जो gold purchase करने वाले है अब आप सोच की देखेगा हम एक तरफ जाते हैं कि इंडिया में लोग dead assets जैसे की gold FD कम करे और digital assets जाए वो mutual funds हो equity हो, new age assets हो जो इंडिया में actually growth में help करता है उसमें ज़्यादा निवेश करें उसी के जगे जहां पर हम निवेश करवाना चाहता है लोगों को, उसको तो महेंगा कर दिया और जहां से पैसा निकलवाना चाहते है लोगों का, उसे सस्ता कर दिया अब आप भी बताओ कि gold में लोग invest करेंगे या फिर equity में invest करेंगे आपकी पास option हो जाता है although long term investor अभी भी बोलेंगे कि भाईया मैंने mutual fund के है 20 साल के लिए जिस समय tax लागेगा उस समय सोचेंगे पर आप सोच के देखो अगर अभी उन्होंने ये सोच लिया कि भाई मुझे mutual fund में taxation बढ़ाना है long term equity taxation बढ़ाना है क्या सिर्फ वो एक बार बढ़ा रहे कि 1.5% कर दिया बात खत्म अब नहीं बढ़ाएंगे आने वाले 2-3 सालों में ऐसा नहीं है वो trend show कर रहे है जो long term trend के against में आपको हमें अपनी बात रखना आप किसी भी सरकार की favor में हो सकते हो पर आपको लग रहा है कि यार आपको कुछ मार पढ़ रही है तो उसके against अगर आप बोलोगे नहीं तो सरकार को पता नहीं चलेगा सरकार को पता नहीं चलेगा तो वो तो ऐसे ही tax बढ़ाते रहेगी अभी 12% हुआ है ये बढ़ते बढ़ते 15% नहीं हुआ इसके क्या guarantee है कोई guarantee नहीं है बलकि ये तो हमें ये stand देता है कि सरकार का mood है कि भया यहाँ पर पैसा बन रहा है तो इस पर tax किया जाए मैं तो simple सी बात ये कहता हूँ पैसा बन रहा है पर end में आ तो economy में रहा है आ तो companies के पास ही रहा है तो वहाँ पर unnecessary और tax बढ़ाने की ज़रुवत नहीं थी तो इसके against हमें अपनी बात रखना बिलकुल respectful manner में important होता है पर gold में चुट taxation reduce हुआ और gold सस्ता हुआ है उसकी वैसे eventually gold promote होगा आज के दिन जिनके वास भी gold पढ़ा है उनकी asset class मैं गहता हूँ कल मुझे सबस्यादा loss हुआ पताए कहाँ पे? gold पे मतलब जो कहते हैं जहाँ पे जिस दरिया में जिस नदी में पानी कमता महीं पे जाके मेरी boat डूबी ऐसा कुछ scene हो गया मेरे साथ बट वो सभी के साथ हुआ पूरे इंडिया के साथ हुआ और majority लोगों को अभी तक समझ ही नहीं कि उनके साथ हुआ क्या तो ये दो point आप समझेगा जो major negative है मैं ही नहीं कहा रहा कि positive नहीं थे positives भी आया है budget में कुछ जैसे कि हमारा fiscal deficit control में है हमारा जो हम expenditure कर रहे है capex पे वो काफी अच्छा और वो continue हो रहा है roads बनाने की बात करी चारी है कुछ states के लिए तो bumper budget था चाहे वो आंदर प्रदेश हो बिहार हो ऐसा लगा कि वो तो जमाई बन के आयते इस budget में उनको तो बहुत भर-बर के मिला जो eventually अच्छा भी अगर वो utilize होता है देखो अगर वो पैसा utilize नहीं हो रहा तो आप जानते हो उसका क्या हाल होगा पर अगर वो utilize हो रहा था उन सारे states के लिए काफी अच्छा है हमारे national corridors brand की बात हुई है कुछ नए temples की बात हुई है बात हुई कि किस तरीकी से road की connectivity को बढ़ाया जाए पर at the same time आपको शौक होगा कि railway के related कुछ बात ही नहीं हुई पर I am assuming कि जो पिछले budget में railway में कहा था उसी कोई continue किया जाएगा जादा वहाँ पर कुछ updates नहीं है तो overall budget में कोई दिक्कत नहीं थी पर जो आखरी की 10 line थी especially taxation के related वहाँ पर अच्छी मार पढ़ी है जो मैंने आपको explain किया और ऐसी मार है जो दिरे-दिरे हमें समझ आएगा कि कितना बड़ा impact आपके उपर और हमारे उपर हो रहा है इसी discussion के बाद अब हम चलते हैं कल की market की expectations के उपर चलिए शुरू करते हैं जनरल market trend अभी भी uptrend में है volume distribution days बढ़ रहा है पर अभी भी उनका count 3 से नीचे है put call ratio 0.83 के आसपर से comfortable है अगर put call ratio इवन अगर market में बाद नीज आगी है उसकी बाद भी market तूटता है पर अगर put call ratio कभी भी 0.6 के आसपर स, 0.65 के आसपर चले जाए फिर हम short नहीं कर सकते हैं रखेगा इस बात का FIIs और DIs का जीटा चेक आउट करोगे तो FIIs ने कल के दिन 3000 क्रोड की sell करी और DIs ने 1500 क्रोड का माल purchase किया net में FIIs ने अच्छा खासा माल कल के दिन बीचा है index की बात करेंगे तो आप चेक आउट करेगा सबसे पहले Nifty को जो हम expect कर रहे थे ने कि market में बहुत बड़ा correction आ जाएगा वैसा नहीं हुआ तो क्या इसका मतलब यह है कि market में इस news को positively लिये ऐसा कुछ नहीं कई बार क्या होता है market को manage किया जाता है manage किया जाता है ताकि यह लगे कि जो बजट तो अच्छा है market तो कितना अच्छा है या फिर कई बार market कहता है अच्छा तो मुझे तोड़ने के लिए ऐसा budget लायो अब तो थोड़वालो तुम्ही तो कई बार क्या होता है जो reaction आता है वो लेट आता है क्या यह पहली बार है लेट रेक्शन नहीं 2018 का जाके आप निफ्टी का चार्ट देखेगा लेट रेक्शन आया था दो-ती दिन बाद पर अवरराल हम देखेंगे तो अब हमारा stance क्या होना चाहिए तोड़ा सा cautious होना चाहिए important रहेगा निफ्टी में positive जाने से पहले 24,550 का level जब तक यह नहीं करता मैं बहुत handsome तरीके से positive या फिर बड़ी trades इंटर डे में भी नहीं लूँगा इस level के आसपास मिलता है तो यहाँ पे हमारी लिए shorting की opportunity होती है reversal की opportunity होती है obviously हमें वहापे stop loss सकना पड़ेगा 24,600 कटके उपर जा रहा है तो वापे से एक बार आपको ultra short term के लिए positive होना पड़ेगा कुछ नहीं कर सकते हैं अगर हलका-फुल का gap up या फिर flat open होता है तो मैं reversal की trade के लिए plan करूँगा नीचे की साइड 24,320 करता है तो एक बार वापे से यहाँ पर के opportunity होती है मतलब basic mindset जब तक resistance break नहीं होता है एक बार cautious या फिर तोड़ा सावदान होके काम करने का है bank nifty में बात करें तो bank nifty में हमारा level था 52,600 का हम देख सकते हैं कि 52,600 आज open हुआ और वहीं से reversal आया यह perfect reversal capture हुआ होगा आपसे आज की दिन अगर आपने कल का episode दिखा होगा अभी भी हमारा बहुत simple सा level है 52,600 के उपर ही positive होता है अगर 52,600 आपको दूर लग रहा है तो आप एक बार level note कर दीजे round figure का 52,000 52,000 के उपर जाएगा तब ही हम positive बात करेंगे वरना यह एक reversal का level होता है आपको link मिल जाएगा जाके check out कर लीजेगा वीडियो अच्छा लगे तो like करेंगे ना मच जाएगा नए हो चानल पर तो subscribe कर लो important video भी screen पर तो इसको भी check करते हुए चले जाएगा, see you very soon